Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो ट्वेल्थ क्लास का मासिक एग्जाम का जो क्वेश्चन पेपर था फ्रेंड, जिसका यहाँ पे फाइनली Answer key को लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए फ्रेंड। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए देख सकते हैं ट्वेल्थ क्लास का जो मासिक परीक्षा मई महीने का जो 22 तारीख का जो पेपर हुआ था फ्रेंड, geography देख सकते हैं geography का, जिसका यहाँ पे 30 में 30 Answer key को लेकर आए हैं। तो चलिए फटाफट आप लोग मिला लीजिए, बिल्कुल इसी से देख सकते हैं फ्रेंड, इसी तरह का आपको फाइनल एग्जाम में भी क्वेश्चन देखने को मिल सकती है। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे विषय कोड देख सकते हैं 323 है। तो चलिए मई मासिक परीक्षा का जो 22 तारीख का geography का पेपर है, जिसका यहाँ पे हम लोग Answer key को करने वाले हैं। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, पहला नंबर जो क्वेश्चन है कुछ इस तरह से पूछा गया था। पहला क्वेश्चन में क्या पूछा गया था? पहला क्वेश्चन में पूछा गया था फ्रेंड कि 2011 की जनगणना के जो अनुसार भारत विश्व की जनसंख्या में किस स्थान पर है। कि 2011 की जो जनसं-, जनगणना के अनुसार भारत विश्व में जनसंख्या में किस स्थान पर है। तो 2011 में जो जनगणना हुआ था जिसके अनुसार भारत विश्व में दूसरा स्थान पर है। कौन सा स्थान पर? दूसरा स्थान पर है। तो देख सकते हैं पहला का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है देख सकते हैं फ्रेंड, दूसरा नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है। दूसरा नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में जनगणना कितने साल के अंतराल में होता है। तो भारत में जो जनगणना होता है फ्रेंड वह देख सकते हैं 10 सालों के अंतराल में होता है। कितना? 10 सालों के अंतराल में होता है। प्रत्येक 10 वर्षों पर ही भारत में जनगणना की जाती है। देख सकते हैं दो का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं तीसरा नंबर जो प्रश्न है कि निम्न में से किन राज्यों में जनसंख्या घनत्व कम है। निम्न में से किन राज्यों में जनसंख्या का घनत्व कम है। तो देख सकते हैं तीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा फ्रेंड? अरुणाचल प्रदेश ऐसा राज्य है जिसकी जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। देख सकते हैं तीन का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि उष्ण जलवायु क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व कैसा होता है। तो देख सकते हैं उष्ण जलवायु क्षेत्र में जो जनसंख्या का घनत्व होता है वह विरल होता है। क्या होता है? विरल होता है। देख सकते हैं चार का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, विरल होते हैं। चलिए देख सकते हैं पांचवा नंबर प्रश्न है, पांचवा नंबर क्या कह रहा है कि किस अवधारणा में प्रकृति को मानव के श्रेष्ठ माना जाता है? किस अवधारणा में प्रकृति को मानव से श्रेष्ठ मानव जा श्रेष्ठ माना जाता है? तो यह हो जाएगा नवनिश्चयवाद में। किसमें? नवनिश्चयवाद में। देख सकते हैं प्रकृति को मानव से श्रेष्ठ माना जाता है। पांच का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं कि प्रति इकाई क्षेत्रों में उपस्थिति व्यक्तियों की संख्या को क्या कहते हैं? प्रति इकाई क्षेत्रों में उपस्थिति व्यक्ति की संख्या को क्या कहते हैं? तो यह कहते हैं लिंग अनुपात कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड? लिंग अनुपात कहते हैं। देख सकते हैं छः का ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, छः का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड सातवां नंबर जो क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन भारत का पड़ोसी देश नहीं है? देख सकते हैं पाकिस्तान पड़ोसी देश है फ्रेंड, बांग्लादेश भी पड़ोसी है, भूटान भी पड़ोसी है, लेकिन जापान देख सकते हैं जापान हो जाएगा, जापान है जो कि भारत का पड़ोसी देश नहीं है। सात का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया था। आठवां नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि किस महाद्वीप में विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या पाई जाती है? किस महाद्वीप में विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या पाई जाती है? तो यह पाई जाती है एशिया में। कहाँ पाई जाती है फ्रेंड? एशिया में विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या पाई जाती है, एशिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं यहाँ पे नौवां नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है। देख सकते हैं नौवां नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्न में से कौन शहरी जनसंख्या वृद्धि का एक कारण है? शहरी जनसंख्या वृद्धि का कारण है कि ग्रामीण, जो ग्रामीण लोग हैं वह शहरी में प्रवास कर रहे हैं, यानी रोजगार के लिए वह शहर जाते हैं और वहीं पर अपना आवास बना लेते हैं, जिसके कारण यहाँ पे शहरी जनसंख्या में वृद्धि होती है। यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ग्रामीण शहरी प्रवास। क्या हो जाएगा? ग्रामीण शहरी प्रवास, ग्रामीण लोग शहर में जाकर अपना आवास बनाते हैं। चलिए देख सकते हैं दसवां नंबर काफी इजी प्रश्न पूछा गया था। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड कि निम्न में से कौन झारखंड की राजधानी है। बहुत ही इजी है, तो चलिए आप लोग फटाफट कमेंट में जवाब दीजिएगा फ्रेंड कि झारखंड की जो राजधानी है वह कौन है। A Ranchi, B Bokaro, C Hazaribagh, D Dhanbad. तो क्या हो जाएगा, फटाफट आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा कि झारखंड की राजधानी क्या है। काफ़ी इजी प्रश्न है फ्रेंड। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। देख सकते हैं कि किशोर अवस्था किस आयु वर्ग के अंतर्गत आता है। किशोर अवस्था होता है फ्रेंड जो कि 10 वर्ष से लेकर 19 वर्ष की अवस्था में होता है। 10 वर्ष से लेकर 19 वर्षों की जो अवस्था में होता है उसे क्या कहते हैं? किशोरावस्था कहते हैं। क्या कहते हैं? किशोरावस्था कहते हैं। चलिए 12 नंबर प्रश्न को देखेंगे। देख सकते हैं 12 नंबर प्रश्न में क्या पूछा गया था कि निम्न में से किस राज्य में बौद्ध धर्म को मानने वाला सबसे अधिक जनसंख्या पाए जाते हैं। निम्न में से किस राज्य में बौद्ध धर्म को मानने वाला सबसे अधिक जनसंख्या पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं फ्रेंड सिक्किम में। कहाँ पाए जाते हैं? सिक्किम में। 12 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं तेरह नंबर कि निम्न में से कौन सा प्राथमिक आर्थिक क्रियाकलाप है। प्राथमिक आर्थिक क्रियाकलाप हो जाएगा कृषि, मत्स्य पालन, खनन, इनमें से सभी हो जाएगा जो कि प्राथमिक क्रियाकलाप है। क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हो जाएगा जो कि प्राथमिक क्रियाकलाप है। तेरह का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं चौदह नंबर प्रश्न काफी ही वीवीआई क्वेश्चन भी था फ्रेंड बोर्ड एग्जाम के लिए। देख सकते हैं कि चौदह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन एक केंद्र शासित प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेश पूछ रहा है। तो चलिए निम्न में से कौन केंद्र शासित प्रदेश है? ए है गोवा, बी है पांडिचेरी, सी है असम और डी है मिजोरम। तो केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा, क्या हो जाएगा? देख सकते हैं पांडिचेरी हो जाएगा फ्रेंड। याद रखिएगा केंद्र शासित प्रदेश की संख्या आठ है। भारत में केंद्र शासित प्रदेश कितने? आठ हैं, जिसमें देख सकते हैं पांडिचेरी है जो कि केंद्र शासित प्रदेश है। चौदह का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन मानव भूगोल का एक शाखा है। मानव भूगोल का एक शाखा हो जाएगा जो कि देख सकते हैं आर्थिक भूगोल हो जाएगा। मानव भूगोल का एक शाखा कौन है? तो मानव भूगोल का जो एक शाखा है फ्रेंड वह आर्थिक भूगोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आर्थिक भूगोल। पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर प्रश्न में देख सकते हैं काफी बोर्ड एग्जाम के लिए वीवीआईपी क्वेश्चन है फ्रेंड। और देख सकते हैं कि निम्न में से किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है। किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो यह हो जाएगा केरल। क्या हो जाएगा? केरल है जिसका साक्षरता दर सबसे अधिक है। सोलह का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि किसी क्षेत्र में एक विशेष वर्ष में होने वाले जो कुल जन्म की संख्या को क्या कहते हैं। किसी भी क्षेत्र में जो एक विशेष एक वर्ष में जो होने वाले जन्म की संख्या को जन्म दर कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड? जन्म दर कहते हैं, यानी बर्थ रेट। देख सकते हैं बर्थ रेट यानी जन्म दर इसको कहते हैं। सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आर्थिक भूगोल का एक शाखा है? आर्थिक भूगोल का एक शाखा है कृषि भूगोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आर्थिक भूगोल का एक शाखा हो जाएगा फ्रेंड, कृषि भूगोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कृषि भूगोल। देख सकते हैं अठारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है उन्नीस नंबर कि जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत में जनसंख्या विकास की कितनी आस्थाएं होती हैं? तो जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत में जनसंख्या विकास की जो आस्थाएं होती हैं वह तीन होती है। कितना होता है? तीन होता है। चलिए बीस नंबर प्रश्न को देखेंगे कि निम्न में से कौन प्रवास को प्रेरित करने वाला कारक है? निम्न में से कौन है जो प्रवास को प्रेरित करने वाला कारक है? बेरोजगारी, गरीबी, अशांति, सभी हो जाएगा। इनमें से सभी हो जाएगा। बीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन जनसंख्या विकास को निर्धारित करने वाला घटक है? निम्न में से कौन जनसंख्या जनसंख्या विकास को निर्धारित करने वाला घटक है? तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं, जन्म दर, मृत्यु दर, प्रवास, इनमें से सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हैं जो कि जनसंख्या विकास को निर्धारित करने वाला घटक है। इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन में पूछा गया कि निम्न में से कौन भारत का सबसे बड़ा धार्मिक अल्पसंख्या समुदाय है? निम्न में से कौन है जो भारत का सबसे बड़ा धार्मिक अल्पसंख्या समुदाय है? तो यह हो जाएगा मुस्लिम। क्या हो जाएगा? मुस्लिम हो जाएगा जो धार्मिक अल्पसंख्या समुदाय है। बाईस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तेईस नंबर जो प्रश्न है कि निम्न में से कौन भौतिक भूगोल की एक शाखा है? भौतिक भूगोल की एक शाखा हो जाएगा जो भू आकृति विज्ञान, भू आकृति विज्ञान। तेईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि निम्न में कौन भौतिक भूगोल का शाखा है? तो भू आकृति विज्ञान। तेईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे।
कि निम्न में से कौन द्वितीयक आर्थिक व्यवसाय है? द्वितीयक आर्थिक व्यवसाय कौन हो जाएगा? तो द्वितीयक आर्थिक जो व्यवसाय है वह उद्योग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उद्योग हो जाएगा। 24 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, द्वितीयक आर्थिक व्यवसाय उद्योग हो जाएगा। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन में देखेंगे, देख सकते हैं कि निम्न में से किस क्षेत्र में विरल जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? निम्न में से किस क्षेत्र में विरल जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो औद्योगिक क्षेत्र हो जाएगा। औद्योगिक क्षेत्र है जहां विरल जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। 25 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए 26 नंबर देख सकते हैं फ्रेंड, 26 नंबर जो क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम जनगणना कब हुई थी? तो भारत में अंतिम जनगणना 2021 में हुआ था। अंतिम जनगणना हुआ था, देख सकते हैं 2021 में सबसे अंतिम जनगणना हुआ था। 26 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि प्रत्येक 10 वर्षों पर जनगणना होती है। अंतिम जनगणना 2021 में हुआ था। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक नगरीय समस्या है? तो वायु प्रदूषण देख सकते हैं, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और इनमें से सभी है जो कि नगरीय समस्या है। 27 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि ये सभी हैं जो कि नगरीय समस्या हैं। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन कृषि कार्य के अंतर्गत आता है? तो कृषि कार्य के अंतर्गत शहद उत्पादन, रेशम कीट पालन, मशरूम उत्पादन, इनमें से सभी हो जाएगा। इनमें से सभी हैं जो कि कृषि कार्य के अंतर्गत आता है। तो चलिए 29 नंबर प्रश्न को देखेंगे। देख सकते हैं 29 नंबर क्वेश्चन है, किसी भी देश की जनसंख्या का गुणवत्ता की पहचान का सूचक निम्न में से कौन है? किसी भी देश की गुणवत्ता, किसी भी देश की जनसंख्या की गुणवत्ता का पहचान का सूचक निम्न में से कौन है? तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं शिक्षा स्तर प्रति व्यक्ति आय, ए और बी दोनों हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों हो जाएगा। चलिए लास्ट नंबर क्वेश्चन है 30 नंबर, देख सकते हैं 30 प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं निम्न में से किसे जनसंख्या विकास का सिद्धांत दिया? किसने जनसंख्या विकास का सिद्धांत दिया था? तो माल्थन, देख सकते हैं माल्थस ने दिया था। किसने? माल्थस ने दिया था। 30 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं देखे होंगे। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। बिल्कुल आपको मासिक परीक्षा का यहाँ पे सोल्यूशन मिलने वाला है, इसी में से आपका बोर्ड एग्जाम में आने वाला है फ्रेंड, बिल्कुल। तो चलिए उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए हो। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।